तो हेलो गाइस, आज मैं देख रहा था बिग बॉस और बिग बॉस देखते देखते मुझे एक ख्याल आया कि मेरे पास भाई एक रुपये, दो रुपये, पाँच रुपये के बहुत सारे सिक्के पड़े हो तो मैंने भाई इन सिक्कों को यहाँ से उठा लिया और ये देखो इतने सारे सिक्के हैं गाइस और मैं लेके गया दुकान पे और दुकान से लेके आया इतने सारे पैकेट। तो चलो अनबॉक्सिंग करते हैं।
तो गाइस यार फाइनली मैं इतने सारे पैसों के इतने सारे पैकेट लेके आ चुका हूँ और मैंने इसे सेटअप कर दिया है और मैं भाई साहब इस कैची से करने वाला हूँ इन पैकेट की अनबॉक्सिंग। गाइस यार मुझे मन था बिग बॉस देखने का, लेकिन भाई मेरा मन किया ये पैकेट खोलने का। और भाई इन पैकेट के ऊपर इसके नाम देख लो आप पहले तो। फैशन बॉक्स गाइस, छोटू की बारात, मैं हूँ डॉन। और भाई साहब पैसों की गर्मी, खजाना खिलौनों का और स्मार्ट वॉच। और गाइस इन सब की खास बात आपको पता है, अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता देता हूँ गाइस। इसके अंदर निकलते हैं गाइस मस्त मस्त गिफ्ट एंड गाइस पैसे भी निकलते हैं और गाइस खिलौने भी निकलते हैं। हाँ भाई खिलौने। तो गाइस बिना किसी देरी के वीडियो की करते हैं शुरुआत। तब तक आप वीडियो को कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब। भाई साहब मैं पहला पैकेट ये वाला खोलने वाला हूँ स्मार्ट वॉच। गाइस देखते हैं इसके अंदर क्या हमारी स्मार्ट वॉच निकलते हैं या फिर नहीं। तो भाई साहब मैंने पहला पैकेट उठा लिया है हमारा स्मार्ट वॉच का और ये चेक करो गाइस यार, इसके ऊपर लिखा है फ्री वॉच इनसाइड और इसका नाम है स्मार्ट वॉच। पंचम कंपनी की तरफ से आने वाला मात्र पाँच रुपये में स्मार्ट वॉच। भाई साहब इसके अंदर क्या निकलेगा? तो गाइस मैंने पहला पैकेट यहाँ पे डाल दिया और गाइस देखने वाली बात होगी। और भाई साहब ये चेक करो गाइस, इतने सारे तो इसके अंदर snacks निकले और भाई जो हमने सोचा था वो ही निकल गया यार। एक दो तीन और गाइस चार और पाँच, पूरे पाँच। तो गाइस यार ये एक स्मार्ट वॉच तो है नहीं हमारी, लेकिन भाई साहब इसके अंदर सच में एक वॉच निकल गई हमारी। ये चेक करो गाइस यार, ये चालू वॉच है नहीं गाइस, इसके अंदर पावर नहीं है मेरे हिसाब से। ओ भाई साहब स्टील बैक एंड गाइस, ओ भाई मज़ा आ गया भाई साहब, वॉच निकल गई इसके अंदर। एंड गाइस ये देखो भाई एक हमारा एरोप्लेन निकल चुका है हमारा गाइस, पाँच रुपये का सिक्का निकला ओ भाई साहब। और गाइस ये है एक अंगूठी जैसा कुछ है। और भाई ये एक निकला हमारा लड़कियों के बालों में डालने का बक्कल। ये चेक करो गाइस, मज़ा आ गया भाई साहब। वीडियो बनेगी गाइस हमारी अमेजिंग, इसलिए आप ना वीडियो को शुरू से लेके पूरा एंड तक देखना, ठीक है। अब गाइस मैं काटने वाला हूँ इस दूसरे वाले पैकेट को। गाइस देखता हूँ दूसरे वाले पैकेट के अंदर क्या निकलता है भाई। आज मेरे पास है पूरे गाइस छः पैकेट, एक में तो गाइस निकल गया। अब गाइस इस दूसरे वाले पैकेट की बारी और गाइस अभी से मुझे इस पर इतने सारे टॉय दिख गए, टॉय एंड गाइस पैसे भी दिख गए। वाह मज़ा आ गया, पैसे वसूल। ये चेक करो गाइस, ये चेक करो भाई साहब, दस रुपये निकल गए यार। इसमें पाँच रुपये निकले, इसमें दस रुपये निकले। हाँ ये तो असली नोट है यार दस रुपये का। और भाई साहब ये चेक करो गाइस यार, ये कैसी स्कूटी है भाई, इसके अंदर तो खाने की चीज़ है। और ये चेक करो गाइस यार, ये गाइस है रेसिंग कार गाइस, ये फार्मूला वन वाली रेसिंग कार तो नहीं लग रही, हाँ भाई वही वाली है। और गाइस ये चेक करो भाई, ये चेक करो, इसके अंदर तो गाइस यार खाने की चीज़ है दो टायरों में, क्या है भाई इसके अंदर। ये तो गाइस यार हमें खोलने के बाद पता चलेगा। ओ भाई साहब सारे के सारे बिखर गए। ये चेक करो गाइस यार, ये चेक करो, मज़ा आ गया भाई साहब। तो गाइस इसमें तो गाइस यार दो टॉय निकले हमारे, इसमें गाइस एक वॉच स्मार्ट वॉच निकली, पैसे निकले। अब गाइस बारी है मैं हूँ डॉन की, पैसों की गर्मी को बाद में खोलते हैं। तो भाई ये वाला है मैं हूँ डॉन, ये चेक करो गाइस, इसके ऊपर लिखा है free gift inside, just one company की तरफ से, जस्ट फन है। हाँ गाइस फन। और भाई साहब ये जस्ट फन कंपनी की तरफ से आने वाला है और इसके अंदर क्या निकलता है ये गाइस देखने के बाद पता चलेगा। और ये चेक करो गाइस, ये चेक करो, एक दो तीन और चार, पूरे चार। ये देखो भाई साहब, एक तो गाइस हमारी गाड़ी निकल गई इसके अंदर, ये देखो चेक करो गाइस, ये चेक करो गाड़ी। एक गाइस हमारा रबर निकल चुका है, अप्सरा का रबर। एक गाइस है पाँच रुपए का सिक्का, भाई साहब इसके अंदर भी पाँच रुपए, इसके अंदर भी पाँच रुपए। और गाइस एक है हमारा प्रकार, ये देखो रबर और प्रकार निकल गए। भाई साहब मजा आ गया, पैसे वसूल, मजा एकदम मजा। अब गाइस बारी है छोटू की बारात की, ओ बल्ले बल्ले। अब गाइस मैं छोटू की बारात को खोलने वाला हूँ और देखने वाला हूँ। मात्र पाँच रुपये में आने वाली छोटू की बारात। गाइस यार कैची गिर गई मेरी हाथ से और मैं छोटू की बारात को फाइनली खोलने वाला हूँ और देखने वाला हूँ क्या निकलता है इसके अंदर। ओ भाई इतने सारे snacks और इतने सारे टॉय, वाह पैसे वसूल। एक दो तीन गाइस यार सब में चार चार टॉय एंड पैसे भी निकल रहे हैं। ये चेक करो गाइस, ये चेक करो भाई, ये तो तोप वाली गाड़ी है यार, इसके अंदर तो अलग वाली निकली थी। अबे मेरे पैसे गिर गए। ओ भाई साहब ये तो एक रुपये का सिक्का, तोप वाली गाड़ी एंड गाइस एक हमारा स्कूटर निकला। अबे भाई भूम भूम भूम, मजा आ गया भाई साहब। एक गाइस निकली हमारी चाबी। गाइस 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 इसके अंदर दो चाबियां निकली हमारी। अच्छा इसको ऐसे खेलते हैं। ओ भाई साहब मुझे तो गाइस यार पता ही नहीं था। ओ भाई ये देखो गाइस, तो फाइनली गाइस मैं फैशन बॉक्स को यहाँ से उठा लेता हूँ और देखता हूँ क्या निकलता है फैशन बॉक्स के अंदर। अब गाइस मैं फैशन बॉक्स को काटता हूँ। गाइस ये हमारा पांचवा पैकेट है, देखने वाली बात होगी पांचवें पैकेट के अंदर क्या निकलता है हमारा। तो फाइनली मैंने फैशन बॉक्स को डाल दिया और इसके अंदर निकला भाई साहब एक दो और तीन, इसके अंदर गाइस तीन। तो गाइस यार ये चेक करो भाई, ये चेक करो, एक रुपये का सिक्का हमारा निकल चुका है। वाह पैसे तो गाइस सब में निकले यार। ये एक डायमंड है गाइस यार, असली डायमंड होता है तो मज़ा आ जाता भाई, लेकिन यार ये रबर है बालों में बांधने का। ओ भाई साहब फैशन बॉक्स मतलब इसका मतलब लड़कियों की आइटम। और गाइस एक डोरी जैसा कुछ है। अब गाइस यार लास्ट वाला पैकेट, पैसों की बारिश, इसके अंदर गाइस कितने सारे पैसे निकलते हैं हमारे, कितनी सारी बारिश होती है, क्या मैं करोड़पति बन जाऊंगा या फिर नहीं, तो ये देखने वाली बात होगी। तो मैं भाई फाइनली लास्ट वाले पैकेट को काटता हूँ। आपने यहाँ तक वीडियो देख ली तो वीडियो को लाइक के बिना बिल्कुल मत जाना, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब भी कर देना।
और भाई साहब लास्ट वाला पैकेट, वीडियो गाइस हमारी बन चुकी है एकदम अमेजिंग। और लास्ट वाले के अंदर क्या निकलता है, अबे भाई साहब ये क्या, ये क्या, अबे यार ये तो गाइस अंगूठी निकली। और ये चेक करो गाइस, लास्ट वाले ने तो माला माल कर दिया, धमाल कर दिया। ये चेक करो गाइस, भारतीय रिजर्व बैंक पूरे पचास रुपये। तो गाइस मैं इन सबको एक साथ इकट्ठा करके आपको दिखाता हूँ इसके अंदर टोटल कितने सारे पैसे निकले, कितने टॉय निकले और, और भी बहुत कुछ निकला। तो फिर चलो, तो गाइस यार मैं इन सबको इकट्ठा कर दिया और भाई साहब इन सारे पैकेट ने मुझे माला माल कर दिया। ये चेक करो गाइस, एक निकला प्रकार गाइस यार, एक निकली हमारी गाड़ी एंड गाइस एक बाइक भी निकला, एक ये स्कूटी निकली हमारी एंड एक देखो गाइस ये हमारी कुछ अंगूठी जैसा है, ये गाइस डायमंड वाली रिंग, ये भी एक रिंग, ये गाइस एक रुपये का सिक्का, एक भाई हमारी ये है एक कार और ये रबर और गाइस एक हमारी एरोप्लेन, एक हमारा ये डोरी। और ये चेक करो गाइस, इसने तो कमाल कर दिया, एक स्मार्ट वॉच निकली, स्मार्ट वॉच नहीं गाइस, एक अरे ये स्मार्ट वॉच नहीं है, ये तो वाली वो शादी वाली वॉच है। और ये चेक करो भाई साहब, ये चेक करो, ये तो चाबियाँ, इतने सारे पैसे गाइस, पचास रुपये, साठ रुपये, सत्तर रुपये एंड इकहत्तर रुपये और कितने सारे यहाँ पे पड़े हुए हैं। तो भाई वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो कर दो लाइक, चैनल को कर दो सब्सक्राइब।